हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Cricplex में। जी हाँ, इस वक्त हाजिर है मैच प्रीव्यू लेकर। जिस मैच की हम बात कर रहे हैं वो मैच है T20 World Cup का 11वां मैच और ये ग्रुप ए का मैच है। pakistan और USA के बीच ये मुकाबला है। बहुत ही शानदार मैच है। USA एक मैच जीत चुकी है और बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ जीता है उन्होंने। वहीं pakistan इस T20 World Cup का अपना पहला मुकाबला खेलेगी। देखने वाली बात है कि USA ने जो जीत हासिल की थी कनाडा के खिलाफ, जो एक सौ चौरानवे रन का लक्ष्य था, उन्होंने बहुत ही खूबसूरत तरीके से बैटिंग करते हुए वो 18वें ओवर में टारगेट को अचीव कर लिया था। और एरॉन Jones की वो पारी जिन्होंने चौरानवे रन बनाए थे, वो बहुत ही ख़ास पारी थी उस मैच को लेकर। वहीं टी ट्वेंटी की हम बात करें और pakistan टीम की बात बेशक आती है क्योंकि वो एक बार की चैंपियन है और T20 World Cup 2007 में भारत के खिलाफ फाइनल में वो मुकाबला अगर आपको याद होगा तो बहुत ही रोचक मुकाबला और उस मुकाबले को लोग आज भी नहीं भूलते हैं। आपको याद होगा कि महेंद्र सिंह धोनी ने वो T20 World Cup का खिताब अपने देश के नाम कराया था और वो फाइनल मुकाबला जो pakistan हारी थी, वो आखिरी मैच बहुत ही शानदार हुआ था। तो T20 World Cup की एक बेहद ही शानदार टीम है pakistan भी। उनके पास Pace attack अच्छा है। लाइक हम बात करें तो शाहीन शाह Afridi, आमिर कमबैक करके आए हैं जो कि स्विंग के लिए अच्छी तरीके के गेंदबाज माने जाते हैं। हैरिस Rauf को भी मौका मिला है और Naseem Shah. ये Pace attack के साथ जब उतरती है टीम, खासकर उनके साथ में जब इमाद वसीम भी शामिल होंगे तो शायद एक बेहतर ऑप्शन दे सकती है पाकिस्तानी टीम। बैटिंग ऑर्डर में मैं थोड़ा सा अगर आपका ध्यान इस टीम पे लाना चाहूँगा तो Babar Azam दुनिया के बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक हैं। फ़खर Zaman एक बहुत ही अच्छे रन मशीन कह सकते हैं pakistan टी ट्वेंटी टीम के, रन बनाते रहते हैं कंसिस्टेंटली, लगातार उनकी बैटिंग का परफॉर्मेंस अच्छा रहा, रहा है। इफ्तिखार अहमद के अलावा Rizwan और बहुत सारे ऐसे और भी टीम के पास खिलाड़ी हैं जो बेहतर कर सकते हैं। वही USA की टीम के बारे में मैं बताना चाहूँगा, क्रेडिट देना चाहूँगा, T20 World Cup में जो उन्होंने परफॉर्मेंस किया है वो अपने आप में काबिल तारीफ़ है, क्योंकि अगर आप पहला मैच खेलते हैं, कॉन्फिडेंस के साथ जीते हैं, तो वो एक आपके लिए एक मोरल विक्ट्री होती है। Monank Patel इस टीम के कैप्टन हैं और इसके अलावा आप देखें तो टीम के पास Harmeet Singh हैं, इसके अलावा सौरभ जैसे खिलाड़ी भी हैं। भारतीय मूल के बहुत सारे खिलाड़ी आपको USA की टीम में नज़र आते हैं। तो मेरा मानना है कि USA भी अपने होम ग्राउंड का फ़ायदा ज़रूर उठाएगी और मैदान भी वही है जहां पे पहला USA ने मैच खेला था, तो वो कॉन्फिडेंस इनको ज़रूर इस मैच में मिलेगा। उछाल वाली विकेट है, रन देखने को मिला था पहले मैच में जब USA और कनाडा का मैच हुआ था, ऑलमोस्ट 200 के करीब रन बना था, तो ये एक अच्छा स्कोर होगा। लेकिन देखने वाली बात होगी कि अगर पाकिस्तानी गेंदबाज का सामना पहली बार करते हैं USA की टीम के प्लेयर्स, तो किस तरह से करते हैं, क्योंकि स्विंग के साथ बाउंस और वो गति जरूर उनको झेलनी पड़ेगी। Cricplex पर लगातार हम हाजिर होते रहेंगे बहुत सारे और अच्छे मैचेस की मैच प्रीव्यू लेकर, लेकिन ये मैच बहुत ही अहम मैच है। बने रहिएगा हमारे साथ, लाइव मैच का हम अपडेट भी आपको देते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।